ये तो हम जानते ही हैं कि आज भी हिंदू धर्म से जुड़े कई मंदिर पाकिस्तान में स्थित हैं बतादे आपको खबरे आ रही हैं कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में एक मंदिर की खुदाई के दौरान बेश कीमती मूर्तिया बरामद हुई है स्त्रोतों की माने तो ये मूर्तिया कराची के सोलजर बाजार के प्रसिद श्रिप पंच मुखी हनुमान मंदिर की खुदाई के दौरान मिली हैं इन मूर्थियों को बहुत ही बेशकीमती बताया जा रहा है ये मूर्थियां पीले पत्थर से बनाई गई हैं और इन पर सिंदूर के निशान देखे जा सकते हैं ये मूर्थियां भगवान हनुमान गणेश महराज और नंदी महावीर की है सोजर बजार की तंग और घनी आबादी वाली गलियों में स्तितिस मंदिर की साज सज्जा और मरमत के लिए खुदाई का काम चल रहा था और इस खुदाई की काम में मजदूरों को अलग-अलग आकार की करीबन 15 मूर्थियां प्राप्त हुई हैं मंदिर के पुराने हिस्से में फर्ष की खुदाई के दौरान इन मूर्थियों के साथ एक हवन कुंड भी मिला है और एक छोटी सी सुरंग भी मिली है जिसमें अस्ति कलश मिला है माना जा रहा है कि ये अस्ति कलश किसी साधू संत का है क्योंकि इस कलश के पास व्यक्ति के कुछ निजी सामान भी मिले हैं मंदिर प्रबंधन और प्रशासन का कहना है कि ये मूर्थियां कम से कम पंद्रह सौ साल पुरानी है अजय साल प्रशासन का प्रशासन का कि ये अच्छ निजी साध।